हेलो अप्रिवन आपके अपनी येट्यूब चैनल एडिपेशन टिटोरियर में आपको स्वाज़ आपके आपके इस वीडिए में बताने वाला हूं लिमिनेशन मेथेड की बारे में यह तो इक्वेशन केते हैं 2x प्लस y इसकल टो माइनस 4 एक्वेशन है और 5x माइनस 3y इसकल टो 1 यह तो इक्वेशन है अब देखिए 2 में 5x माइनस 3y इसकल टो 1 है तो अगर हम 1 में 3 से मल्टिप्लाइ कर दें तो यह 3y और यह वाला 3y इक्वेशन हो जाएगा ठीक है तो चलिए क्वेशन 1 मल्टिप्लाइ 3 मल्टिप्लाइ दो है 3 ओके वी गेट अब यह स्वेशन को एक्वेशन नमबर 2 से प्लस करेंगे तो यह वाला टर्म कट जाएगा कैसे कटता है जो हम इसमें 5x-3y is equal to 1 प्लस करेंगे तो प्लस माइनस है तो इसलिगे कट जाएगा तो इसको जब प्लस करेंगे तो 11x आएगा is equal to minus 11 आएगा ओके तो देफोर x की वाली हमर पास का आएगी 11 अपान 11 11 बंगे 11 देफोर x is equal to minus 1 ओके तो minus 1 हमारी वाली वाली आदी अब इसको हम हम put करेंगे equation number 1 2 में रख देते हैं चाहिए 3 में रख देते हैं कि वाली जुआ आए थी 3 equation है ओके चाहिए 1 में रखेंगे 2 में रखेंगे तो y की value निकल आएगी हम putting the value of x in equation 1 मैं 1 में रख रहा हूँ तो x की value minus 1 आएगी तो हमारी 1 equation है वो यह रही okay यह वाली equation हमारी 1 है तो इसमें मैं x के value रखूंगा तो मैं पास क्या आएगा 2 x की value minus 1 रखेंगे okay plus y is equal to minus 4 तो इसे multiply होगा तो minus 2 plus y is equal to minus 4 आएगा okay जब यह यहाँ पर इदर minus का है तो equal to के इससे right hand side जाएगा तो plus में हो जाएगा y is equal to minus 4 है plus 2 जेफोर अब यह minus का 4 है plus का 2 है तो plus और minus का होता है minus होता है तो 4 में से 2 हो गया 2 बट बड़े साले second side minus है तो यहाँ पर आएगा minus okay तो एक question song हो गया देखेंगे x की value मारे पास minus 1 आई और y की value minus 2 आई thanks for watching अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो लाइक करें कमेंट करें शेयर करें अगर आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लेजिए आई पासी लगे बालकर को भी दवा लेगी thanks for watching